यहां दंगल चल रहा था लेकिन उसके बाद जो हुआ उसकी तस्वीरे देखिए कोई कुरसी फेक रहा है तो कोई हाथ हपाई पर उतारू है पूरा स्टेडियम अखाड़ा बन गया हंगामा काफी देर तक चारी रहा हालाद बिगड़ते देख शहर के सभी थानों की पुलिस मौके पर पहुँच गई और हंगामा कर रहे ही लोगों को तितर बितर किया कल कोतवाली थाना चेतर में दिल्ली प्राव बोरकर और दिल्लु पेलवान ने दंगल का आयुजन करवाया था उसकी अनुमती भी ली थी उन्होंने और कल रात को हम ड्यूटी पर थे आखरी दंगल चल रहा था शाकिर पहलवान और कमल जीत दोनों का उसमें दोनों पहलवान बरावरी की कांटे की टककर थी कुछ फेसला होनी पा रहा था तो दोनों के समर्थक उत्तेजित और उत्सा दर्शकों से चर्चा कर दंगल को बरावरी पे समाप्त गोशित करवा दिया और दर्शकों को हमने अनौन्स करके बोला कि सब अपने अपने घरों के शांती पूरवक लोड़ जाए दरसल यहां के शीर सागर स्टेडियम में कुछती का आवजन किया गया था इस मौके पर दो पहलवानों के बीच दंगल चल रहा था दोनों पहलवानों के कुछती शांदार थी लेहाजा हारजीत का फैसला नहीं हो पा रहा था इसी बीच दोनों पहलवानों के समर्थकों क के बीच मार्केट शुरू हो गई और ऐसे हालाद बन गए उज्जेन से संदीप कुल्चुरिस्ट की रिपोर्ट